नमस्कार में नीता सर्मा आज हम लेकर किया हैं आवले का अचार जैसा कि आप सभी जानते हो आवला हमारे स्वास्त के लिए बहुती लाबदायक होता है तो इसका सेवन हमें किसी ना किसी रूप में करते रहना चाहिए जैसे कभी मुरब्ब बना लेजिए कभी अचार बना लेजिए इसका आप चूरन भी बना करके इस्तमाल में ले सकते हो आज हम आपको बता रहे हैं अचार बनाना तो यह में हमने डेड़ कलो के करीब आउले लिए एक दम ताजे आपको भी देख रहे होंगे सबसे पहले इनको दो करके 10 मिनट के लिए धूपे हम सुखा ले ताकि इनका सारा पानी अच्छी से सूख जाए आप एक आउला ले ले लेते हैं और चाको की साथा से इसकी हम इस तरह से कलिया बना लेंगे देखिए हमने सारी कलियां को बना लिया है अब बताते हैं मसाला तो यह हमने 50 ग्राम करीम मसाला यानिकी मैथी दाना लिया है और 50 ग्रम लई हमने सौंप के दाने थोड़ा सा लालमिच पाउडर ले ले लेते हैं लालमिच आप अपने इच्छा के इकॉर्डिंग घटा बढ़ा भी सकते हो और ये लिया है मैंने 50 ग्रम करीम नमक और 50 ग्रम से थोड़ा कम है हल्दी पाउडर एक चुटकी से थोड़ी सी जादा ले ले लेते हैं हम हिंग सबसे पहले कढ़ाई में डाल करके हम मैथी दाना को और सौंप को भून लेते हैं तो कढ़ाई हमने चूले पर रख दिया और गैस को मीडियम कर लिया है अब इनको लगाता चलाते हुएं तब तक भूनेंगे जब तक इनका कलर ना चैंज हो जाए तो हल्की से ब्राउन होने लगी हैं तो गैस को अब हम बंद कर देंगे देखिए बल्कुल बढ़िया से खुस हुआ रही है मसाला अच्छी से भून भी चुका है अब इसे ठंडा होने के बाद हम मिक्सर जारमन डाल करके गिरांड कर लेंगे तो इनको थोड़ा सा मौटा मौटा सा पीस हैंगे कई लोग अचार को बॉयल करके भी डालते हैं अगर आप बॉयल करके डालना पसंद करते हो तो थोड़ा सा पानी डाल करके गैस पे इनको बॉल कर लीजीए बॉल करने के बाद भी इरुकल इसी तरह से आप अचार बना सकते हो ति हमने mixi जार्मन इनको डाल दिया है अच्छी से हमने पीस लिया है बहुत ज़्यादा भारिक भी नहीं पीसा है अब बापस से चलते हैं फिर से हम गैस की ओर और चूले पर रख देंगे हम कड़ाई को तो हमने चूले पर पहले से कड़ाई को रख दिया है और गैस को मीडियम कर लिया है तो इसमें डाल दिया हमने 100 ग्राम करीब सर्सों का ते जब भी अब अचार बनाईए तो सर्सों की तिल का इस्तमाल कीजिए तेल अच्छे से गरम होने लगा है तो गैस को हमने बंद कर दिया उसमें डाल दी एक चुटकी हिंग यह हल्दी पाउडर लाल मिर्श पाउडर अब इन सब को हम अच्छे से मिला लेते हैं और जो मैथी क यह हम डिर्कलो के करीब आउले हमने जो बनाए है उसका मसाला बना रहा है अगर आप ज़्यादा बनाते हो तो मात्रा को घटा बढ़ा सकते हो अब अच्छे से मिलाने के पाद जो हमने आउले काट करके रखे थे वो भी हम इसमें डाल देंगे एक कल्ची की साहता से हम करती लाबदायक है तो आप अचार मना के खाईएगा बहुती स्वादिष्ट बनेगा तो मैंने पहले से एक कंटेनर लिया है उसको अच्छे से धूप करके हमने धूप में सुखा लिए हमारा अच्छे से ठंडा हो चुका है अब हम कंटेनर में इसको भरेंगी लगवा कि आचार आप पांच्छे महीने तक आराम से रख सकते हो आचार में बिलकुल भी पानी नहीं पढ़ना चाहिए पानी पढ़ने के करन से आचार हमारा जल्दी से खराब हो चाता है ओज्यादा समय तक नहीं चलता है कंटेनर भी सुखा होना चाहिए अगर इसमें थोड़ा सा अगर आपको हमारा वीडियो पशंद आए तो पिली चैनल को सब्सक्राइब और लाइक जरूर कर दीजिए धन्यवाद